तो हेलो सुड़ायन्स वेरी गुड मॉर्निंग टियो और ना भुपेंदर सिंग बिश्ट एक बार फिर से आप सबकर स्वाधत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल दस्कॉलर्स हाउस में सबसे पहले फ्रेंड्स आप सब लोग कैसे हैं I hope कि सब अच्छे होंगे, healthy होंगे and fit होंगे तो देखे फ्रेंड्स हमारी क्लासे चल रहे थी case study की questions हम कर रहे थे आज हम करेंगे अगली case study pair of linear question in two variables की तो सबस्वेबरे friends please do like, share and subscribe और yes bell notification को press कर लेजे और जितनी भी updates हो आपको मिलते रहेंगी तो देखे friends अब हम करते हैं नेक्स्ट case study जो आपके screen के आपके whiteboard पर आपको भी दिखेगा तो देखे friends यह है हमारी next case study तो यहाँ पर आपको case study देखें क्या है तो यहाँ पर आपको एक picture दिखाए दे रही है उस picture में क्या है देखें आपका क्या हो रहा है स्कूल का एक competition चल लेए exhibition होता है ना चहाँ पर paintings होती तो वहाँ पर बच्चे उनको paintings बनानी है तो painting कुछ इस तरही से बनी है जो आपको दीख रही है यहाँ पर देखें तो painting में कहा है देखें दो boards है उसमें दो बच्चे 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 है और इस तरही से कुछ उसमें downstream है आप stream लिखा है तो मैंने यह question आपको वैसे अल्यडी मैंने अपको फिफ से हमारी जो second last जो हमारी जो हमारी second class है ठीक है जो हमारी second class थी हमारी first video की second class जो थी उसमें यह question मैंने आपको करा रखा है तो देखें आप इसमें कहा है इस पार आप integration mathematics तो जो भी आपके पास यहाँ पर picture दिखाए रहे mathematics का एक पार है ठीक है तो देखें दर teacher and student interest ले रहे हूं उस painting में अब देखें क्या है question में पढ़ते है अच्छे से the teacher explained that the above paintings are based on the concept of pair of linear equation to variable तो जो भी आपको paintings दे रहे है यह किस concept पे based है यह आपका pair of linear equation to variable पे based है तो देखें इस पर क्या लिखा है आपको बस इससे आपको क्या करना है questions find कुछ questions निकाले गए है उस question को में करना है तो सबसे पहले देखें हम तो चलिए अब हम अटाते screen और questions start करते है तो देखें फ्रेंड जैसे कि आपको आपने पढ़ लिया भी किस तरह से painting थी क्या थी अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं एक राइट साइड है फिर भी एक बार दिखा दूँगा वह painting में क्या था तो देखें सबसे पहली बाद मैंने आपको class पढ़ा रखिया ओलड़ी कि क्या आप मेरी सबसे पहली वीडियो जो थी आप यहां पर आपको दिखेंगे होगा मैं एक बार और से लिख जेता हूं यहां पर आपको questions यहां पर आपको solutions तो देखेंगे पर देखेंगे देखेंगे speed of boat very good speed of boat कितनी दे रही है आपको 5 km per hour देखेंगे मैंने आपको करवाया था question मैं भी गवाद फिर बतायता हूं आपको अच्छे से पहले में लिख लेता हूं जो यह आपको given दे रही है वह में लिखना लिख लेता हूं और इसमें तरह देखेंगे speed of stream speed of stream कितनी है आपके पास speed of stream आपर 2 km per hour है 2 km per hour देखेंगे फ्रेंड्स लेक्चर लंबा जायागा बट मैं आपको भरुसर दिलाता हूं 5 questions है 5 questions से आपको समझाने में टाइम लगेगा बट जिस करने में इसको एक question करने में minimum आपके पास 3 seconds लगे है और 3 seconds में आपको अराम से लगे है यह आपको समझाने में टाइम लग रहा है बट यस करने में बता रहा हूं 3 seconds आपके पहले आप क्या करीब concept अपने clear में लेगे concept यह था कि जब हम देखें मैं पड़ावर आपको बताता हूं speed of boat क्या मानते थे उस टाइम पर जब हम करते है आप यह मानेंगे speed of boat in still water था पर आप यह देखा तो इसको एक समाल लेजिए ठीक है यह आपको पैसब से पहले आप यह चीत पड़ लेजिए ठीक है और यहाँ पर आपका speed of stream यह कभी-कभी stream दिया होता है और कभी-कभी current ट्लिक होता है दोने एक ही चीज़ है इसको आप वाय मानी लीजे लीजे वाय मान लेते हैं अब मैंने आपको उस टाइम पर यह question में जब गता रहा रहा हमें इसका तो मैंने आपको एक concept बताया था कि जब भी हमें downward जाना होगा तो देखिए टीक है downward कह सकते है या downstream कह सकते है इस अप तो यू तो आप जो कहें इसको देखिए downstream लिखा आपके question तो downstream कह सकते है तो downstream में speed की बात जब भी आती थी हम क्या भरते थे इन दोनों को प्लस करने रख जाते थे लीजे जी हमने प्लस कर दिया clear everything is clear ओके यहीं पर से मैं आपको बतायता हूं जब भी आप स्ट्रीम में जाते थे आप स्ट्रीम से सुनिए यह था हमारा first question पर हम जो first number question आप स्टार्ट करते हैं ठीक है तो यहां पर से first number question देखे क्या लिखा है what is the speed of bottom downstream तो downstream में क्या रहेगी simple आप क्या पर यह बस 5 plus 2 is equal to 7 km per hour तो बस क्या कितना simple है कुछ भी नहीं है बस टिक लगा लिजिए हूं पर 7 plus 5 plus 2 7 km per hour ठीक है अब बढ़ते है next question तो next question क्या आपके पास धान से सुनिए है if the speed of boat same thing if the speed of boat in still water still water जो भी है the speed of boat is 5 km per hour and the speed of stream is 2 km per hour what is the speed of boat in upstream तो चले इसको भी कल लगते हैं देखे जैसे मने बताया थे ना आपको अब मुझे बताईए इसको करने में कितना time लगा आपको 2 seconds लगोंगे देखे चले इसका option क्या था वो option लगते हैं चलो कोई नहीं option तो आपको पता लग जाएगा तो चले अब second question देखे क्या है आपस same thing वही आई अब इससे simple कुछ भी नहीं हो सकता दोस्तों इससे simple कुछ नहीं हो सकता ठेक है पहले लेका यह गुस्ता लेका जित्त में पता है 5-2 करेंगे अब downstream स्वीड में 5-2 अब इसके पीछे क्या रिजन है क्या concept है वह सब आप प्लीज मेरी वीडियो देख लीजिए उसको पढ़िए क्योंकि यहाँ पर हम सिर्फ question करेंगे उसका हमें बस mcp करने तो मैं जगा टाइंबेस नहीं करना है concept जितने भी आप मेरी class देख लीजिए तो सबसे पहले हमें एक relation पता होने चाहिए distance is equal to speed into time का सबसे अब कौनसी डिस्टेंस कौनसी स्पीड question के साबसे distance कौन सी आपकीकौनसी डिस्टेंस डाउन्स्टेंस की और आपको टाइम में स्पीड है वो भी जा रहे गा यह पिडाउन्स्टेंड करेंगे तो speed downstream कितनी होती है x plus y तो पहले time यहाँ पर लिखे distance कितनी दे रिखे आपको देख लिजिए question में आपको distance देरे case में 21 km per hour और speed downstream speed क्या रहे है आपके देखे downstream speed क्या होती है x plus y जो कि यहाँ पर कितना है 5 plus 2 और 5 plus 2 होता आपके पास कितना 7 तो देखे फ्रेंट यहाँ पर से हमारा 7 से रिची कडिया तो 3 hours हमारा answer आगे है तो देखे 3 hours हमारा 12 question यहाँ पर complete होता है तो अब हम बढ़ते हैं फोर्थ question की तरफ टड़ा पर सब दो देख लिजिए इसको मैं रफ करता हूँ आपने 4th question को फड़ा पर solve करता हूँ कि एक इसको एक बर आप लिजी ठीकर seam to Same एसा ही है मैं तो इतना रचा तो देख लिए वोगा अपने पर स्क्रिकली इसमें कि बातों हो रहिए कि इसकी पहुत है अब दाउंट्रिम चला था आप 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 स्ट्रिम चलना है तो और इसको आप फॉर्थ बनाई है तो अब हाँ फॉर्थ कोशन के तरह पढ़ेंगे तो देखें क्या है क्या है क्या है पॉश्चन तो टाइम इस इकल टू सेम सेम तिंग डिस्टेंस कौन सी आप स्ट्रीम की चलो एक काम करते हैं ऐसे लोगते हैं आपको इस से अच्छे समझ क्लिम माहिए तो अगला कोश्चन पो इस तरह से कराश हो हो सो टाइम स्कॉर्ट देखें यहांपर इस त्टीम की डिस्टेंस कितनी देखिया बिस्टीम कितना जा रहा हूँ हो ट्वध किलीमिटर ठीक है सो ट्वल किलीमिटर आप स्ट्रीम जा रहा है स्पीड डाउन्स स् में देखिए किती जल्द होगे जैसे कि मैं आपको कहा था तीन सेकेंड मां आपका एक कोश्चन हो जायागा और वह भी चुका है तो बहुत बहुत बात है नाव मोट दाफ फिप्ट कोश्चन इसको रफ करें अब हम बढ़ते हैं फिप्ट कोश्चन की तरफ जो हमारा लास् किया रखां देखिए क्या बोला का फिप्ट कोश्चन में इफ ता स्पीड ऑफ बोट एंड स्ट्रीम भी एक्स किलोमेटर पर आवर एंड वाइक्स किलोमेटर पर आवर रिस्पक्तिल बी देखिए यह चीज़ गिवन है और यह आल्री मैंने लिखी भी है ठीक है यह यह है मैंने पहले सी लिखती है और आपको कॉश्चन में भी दे रहा है ठीक है रिस्पक्तिबली वाट इस दर डिस्टेंस कवरड बाई डांस्तिंग बोट इन टीवर बात किसकी और यह लिए डांस्तिंग डिस्तेंस की होता है मैंने आपको बता रहा है स्पीड इंटु ठीक है टाइम आपको देख रहो कितना रहा है के पिए स्माल टी ठीक हो टाइम आपको इतना गिवन है सो डिस्टेंस इस इकल तो यहां से डाउन इस्टिम इतना गया एक्स प्लस वाई और यह ती आपको जो भी ऑप्शन दिख रहा होगा प्लीज आप इसको टिक लगा है तो दोस्तों कैसे लगए आपको क्लास आई होब कि सबको समझ मां आ क्या होगा आपको क्लास अच्छी लगए होगी और हम देखिए इसी तरीके से केश स्टड़ी पढ़ते रहेंगे तो आज हमारी पेर और लिनियर की केश स्टड़ी जो है खतम हो चुकी है तो आप ने आप से फिर मिलेंगे एक नए केश स्टड़ी नए जप्र लेके तो तक के लिए फ्रेंस टेक क्यार गुडबाइब नाइस टे श्टे हों स्टे से अंड थैंक यू